मादवपूर नाम का एक प्यारा सा गाव था उस गाव में चिंटु और पिंटु नाम के दो छोटे बच्चे रहते थे उनके पास एक बड़ा हाती था तबी वहाँ पर बकू और जानी आ जाते है अब यह मुसिबत कहा से हमारे गले पड़ गई मुसिबत नहीं चिंटु मैं तुमारे खुशियों का काल हूँ साले चिंटु हमने क्या दो चार गावालों को परिशान कर लिया तो तुमने हमें बहुत सताया ना आज तुझे नहीं छोड़ेंगे हम लोग रोबोट भी चिंटु की तरफ आ जाता है और उन दोनों को मारने लगता है और रोबोट बेते बेतर दिसे उन दोनों को मार रहा था अरे नहीं पिंटु और आती भागो तब चिंटु पिंटु और उसका हाती वहां से भागने लगे और दूसरी तरफ बकू और जौनी जोर जोर से हसने लगे यस आकिरकार वो दुनों जंगल की तरफ चली गए आज कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए वहाँ से भाग कर चिंटू पिंटू और उसका हाथी जंगल में आ जाते है वो दोनों काफी उदास्त है जौनी और वकू नहीं छोड़ूंगा तुम्हें एक दिन तभी वहाँ पर कोई तो उनकी तरफ बॉम फेक देता है वो बॉम वहाँ पर फिल जाता है और चार तरफ दूआ फैल जाता है थोड़ी देर बात वहाँ से दूआ गायब हो जाता है पर वहाँ पर उनका हाथी नहीं होता चिंटू पिंटू को क्या हुआ है कुछ समझने आ रहा था अरे यार चिंटू अब हमारा हाथी का गया अभी जो दूआ हुआ था उसे में हमारे हाथी को किसी ने तो किण्याप कर लिया पिंटू लगता है दुनिया की सारी मुशिविदे हमारे गले है चिंटू पिंटू यार हम इस दुनिया में इतने अखेले क्यों है हमारी कोई भी मदद ने करता बगवान जी आप तो मदद कीजिए मदद कीजिए मदद कीजिए तब ओ दोनो नाराज होकर यहां से जाने लगे तब ही आसमान से दो रोश्णिया जमीन पर गिरती है चिंटू पिंटू डर जाते है वहां से दो रोबोट निकल के आते है अरे यार यह दो रोबोट कहा से आए चिंटू पिंटू तुम हमसे डरो मत हम जादूई रोबोट है, हम उस हर इंसान की मदद करते है जो मुश्किल में होता है चिंटू पिंटू तुमारे साथ क्या हुआ है वो हमें बताओ तब चिंटू ने सुबह से उसके साथ जो भी हुआता उस सारी बाते उन जादूई रोबोट का बता दी तुम चिंटा मत करो चिंटू पिंटू, हम तुमारे हाथी को दून लेंगे और उस बकू को भी नहीं छोड़ेंगे हमारा मिशन लगबग खतम हो चुका है, सिर्फ हमें कुछ हाथियों की जरूरत है इने बेच गर हम पैसा कमा लेंगे, मैं तब तक चिंटू पिंटू पे नजर रखता हूँ, तुम इन हाथियों का खयाल रखना ठीक है मेरे दोस अरे यार, आज तो गावो में कोई भी नहीं दिख रहा, आज हम किसे सताएंगे तब चिंटू पिंटू अपने दो जादू रोबोट के साथ गावो में आ जाते है इतने जिनों से तुमारे शैतनी गावले सहे रहते, अब नहीं सहेंगे हम लगता है तेरे में बहुत चर भी आ गई जानियों और बकू अब नहीं, अब मेरे पास भी दो जादू रोबोट है, अब वो तुमारे रोबोट की लंका लगा देंगे लगता है तुम्हें कुछ दिर पहले छोड़के हमने गल्ती कर दी उन जादू रोबोट में और बकू अब नहीं के रोबोट में भैंकर लड़ाई होने लगे शुरुवात में ही ओ जादू रोबोट उन रोबोट पे भारे बढ़ने लगे वे रोबोट भी अपनी पूरी ताकर लगा कर उन जादू रोबोट पे वार करने लगे जादूए रोबोट की जादूए रोबोट चुटकी मी ही हार गए जॉनी बकू अब तो समझ जाओ बुरे काम का नतीजा हमेशा बुरा ही होता है चिन्टू हमें माफ कर दे इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम हम चे अच्छे से बात कर रहे हैं आज से हम भी सब के साथ अच्छे से रहेंगे तब बकू और जॉनी वहाँ से निकल जाते हैं अरे नहीं इन दोनों के पास इतने पावरफुल रोबोट कहा से आ गए मुझे लगी रहा था हम पर कोई ना कोई नजर रख रहा है तू तूम हो अरे नहीं उसने तू मुझे देख लिया चलो भाग लेता हूँ यासे तब ओ आदमी वहाँ से भागने लगा पर चिंटू का रोबोट उसे उपकड लेता है मुझे गुटना पर बिटा के तूम लोगों ने अच्छा नहीं किया चिंटू पिंटू तूम हमें सीधे तरह से बता दो का है मेरा आती हम तुमें छोड़ देंगे तब वहाँ पर बड़े बड़े दो रोबोट आ जाते हैं लगता है तुम्हें मार कर ही सब कुछ उगलाना पड़ेगा देखते हैं किसमें हैं कितना दम तब उस रोबोट में बहुत ही भयानक लड़ाई शुरू हो जाती है अभी तो फिच्चर बाकी है सीटू हमला करो और तोड़ दो उस रोबोट को उस रोबोट की ने की जोरदा ठीक से और रोबोट धेर हो जाता है तब दुसरा रोबोट आगे बढ़कर उस रोबोट को वार करने करता है और रोबोट उसे बहुत ही बेदर के से मारने लगा और वो रोबोट नीचे इर जाता है तब ही वहाँ पर दुसरा रोबोट आ जाता है ओ रोबोट मेटल को पिगनाने वाली आग से उस रोबोट पे हमला कर देता है पर उस रोबोट को कुछ भी फरक नहीं पड़ रहा था अरे नहीं ये तो मेटल को पिगनाने वाली आग है पर इसे कुछ नहीं हो रहा जादुई रोबोट और ओर रोबोट भी एक दुसरे को बहुती बेदर्दे से माजने लगे उस रोबोट के कीक से जादुई रोबोट तूट जाके गिर जाता है फिर जादवी रोबोट अपनी पूरी ताकत लगा कर उस रोबोट को वार करने के लिए तैयार हो जाता है और ओर रोबोट नीटेड ठेर हो जाता है अब हम तो हमारा हाथी धून लेंगे पर तुमारा क्या होगा यह अंतरिस में तीन रोबोट बायों की बहुत ही खतरनाक लड़ा हो रही थी उसमें से जो बड़ा बाई था प्राइम वो उनके प्लानेट का राजा था यह तिनों यह एक मिशन के दौरान आये थे लेकिन उसमें से दो छोटे बाई थे उन्होंने प्राइम को दोका दे दि उन तिनों में से जो दो छोटे बाई थे उसमें गिर गए या दुसी दर प्राइम कापी टेजे से नीचे गिर गया उसका सिस्ट्रिम खराब हो गया था अगले दिन उसी जंगल के पास उदाइपूर नाम का एक गाउ था उस गाउ में उस दिन एक टैक्टर पोलेड गया सर्पन जी अप मेरा टैक्टर प्लेड अ हम क्या करे औरे राम लॉप्ल मिंच नी나ondere कि धा क्यों कर रही हो हमारे गवा में चिंटू पिंटू है वो तुम्हारा टैक्टर दो Amen 2 में सिधा कर देंगे मैं अभी उने बुलाता है सर्पन जी आपको हमें बुलानेगे जरूरत हम आ गए लोग आ गए चिंटु पिंटु अप्टु में धरने की कोई ज़रूरत नहीं सब का एकिन चिंटु पिंटु पे था क्योंकि वो हमेशा गावल की मदद करते थे अपने रोबोट के साथ तब चिंटु को रोबोट आगे बढ़ने लगा और उसने अपने पुरी ता हरे नहीं दादा जी आप यहां आ गए भागो पिंटु तबो तिनों वहाँ से भाग कर जंगल की तरफ जाने लगे कहा तक भागोगे रात में तु तु घर आओगे ना रात में तेरी ठुकाई करूंगा या दुसरी तरफ जंगल में हो दोनों रोबोट भाई एक उसरे से बाते कर रहे थे मेरी बात सुनों चूटे हमें हमारे बड़े बाई को मार नहीं होगा अगर यहां से बसकर हमारे प्लान कर चला गया तो हम कई भी चुपले हो हमें पकड़ कर हारी जिंदकी जेल में डाल प्राइम का पता लगाने के लिए आगे बढ़ने लगा या दुसरी तरफ उस रोबोट ने अपनी पेश्रिप को गायब कर दिया तभी वहां पर कुछ देर बाद चिंटू बिंटू और रोबोट आने लगे उस रोबोट को वहां कुछ आच्छा नहीं लग रहा था इसलि अरे यार यह सब क्या हुआ है लगता है चिंटू यह सब जेलकर मरें लेकिन कैसे तब उन जानोरी के जाज करने के लिए रोबोट आगे बढ़ने लगा लेकिन तब भी वहा पर एक अधिकापी तेज़े से रोबोट की तरफ बाबता हुआ आने लगा आस तो बाल-बाल बगे चिंटू यार आप इंटू आस तो बाल-बाल रज़े लेकिन इस जंगल में हो क्या रहा है कोई यहां से उतर भाग रहा है कोई जलकर मरा पड़ा हुआ है सारी तरफ कोरा मचा हुआ है सर यह सब आके रेडियेशन के वज़े सो रहा है आको रेडियेशन नहीं सुन सके लेकिन जानवरोल रेडियेशन सुन रहे है इसलिए यहां सब फुतल-फुतल हो रहा है लेकिन रोबोट यह रेडियेशन आख आसे रहा है सर इस वह था हमारी गाव की तरफ से कापी रेडियेशन आमरी तरफ बढ़ रहा है तो फिर चलो गाव में तभी हो तिनों वहां से गाव की तरफ बढ़ने लगे या दुसरी तरफ प्राइम मदद बागने के लिए चिंटू-पिंटू की तरफ जाने लगा लेकिन प्राइम में एनरजी कापी कम थी इसलिए वह चिंटू-पिंटू की तरफ फोस नहीं बाया उन तिनों भाईयों में से एक रोबोट गाव में कापी भयंकर दबाई माचा रहा था तब भी वह आपर चिंटू-पिंटू और रोबोट आ गए कोन तुम और गाव में क्यों तबाई माचा रहे हो मैं आपर अपने भाई को दुणने के लाओ वह याप रुत्वी और किसी जगा पर छुप गया है क्या अगर हमने तुमारे भाई को धुन ला और उससे तूप को सौप दिया क्या तुम यहां से चले जाओगे मैं सच्चा नहीं हूँ अगर मैं इस गाव में तबाई माचा था तो प्राइम तुम लोगों बचाने के लिए ज़रूरा था मुझे लगता है अब मुझे इस गाव को इस सम्शान बनाना पड़ेगा तो हो जाए लड़ाई देखते हैं को जेता हमारे रोबोट में तो वोस एलियन रोबोट और चुन्टकोय रोबोट में कापी भयानक लड़ाई शुरू हो गई आखिर देखन रोबोट ने चुन्टकोय रोबोट को नीचे गिरा दिया अरे नहीं ये क्या हो गया और तब ही वाबर वो प्राइम रोबोट आ गया रोबोट उसने अखिर आई को ही मार गिराया अरे नहीं अब ये कोने तो प्राइम के अंदर भी ज़्यादा एनर्जी ना होने के आरण वो नीचे गिर गया पुछ देर बाद तब चिंटू फिंटू प्राइम को लेकर अपनी लैब में आ गई कोन हो तुम और तुम यहां क्या करें और तुमने उस रोबोट को क्यो मारा तब प्राइम के भाईयों ने उसका साथ जो भी कहा था उसने वो सारे बाते चिंटू को बता दी का सच्मी प्राइम तुम्हारे साथ हुआ हम जरूर तुम्हारा साथ देंगे मुझे आप एनरजी के जरूर थे मेरे ने अंदर आप ज्यादे आँपने पारई पर चले जाते तो तख तोब यहास लाइब में अपनी एनरजी पड़ाओ ठीक है लेकिन हुआ संभाल के जाना या दुसरे दर प्राइम के भाई ने अपने पूरे एनर्जी चार्ज कर ली थी अब मुझे कोई भी नहीं दो सकता अब मेरे अंदर बहुत एनर्जी आ गई है तभी हुआ पर चिंटू पिंटू और रोबोट आ गए कोन हो तुम लोग और यहां क्या कर रहे हट जो मेरे रास्ते से मैं हुँ चिंटू और मुझे तुमारे भाई प्राइम ने सब कुछ बता दिया है तुछ ने तुम्हें सब कुछ बता दिया और तुम यहां मरने के लिए आ गए मुझे चुप चब बता दो आकिरो इस वोग है कहा है ठेक ठेक कौन मरता है तब हो दोनों रोबोट एक दूसरे पर टूर पड़े उन दोनों में कापी टकर के लड़ाई चल रही थी लेकिन आकिर में उस लिए रोबोट से चिंटू के रोबोट को हरा ही और तब ही वहाँ पर प्राइम हा गया हाकिर कर आही गई प्राइम तुम अब नहीं छोड़ूंगा तुमें तब उन दोनों में कापी भयानक लड़ाई शुरू हो गई